MostlyJitu में आपका स्वागत है। शारदीय नवरात्र के बाद दसवें दिन दशहरे का त्योहार देश भर में धूमधाम के साथ मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन रावण के पुतले जलाए जाते हैं और भगवान राम की पूजा की जाती है। यह त्योहार बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक के रूप में मनाया जाता है। आइए जानते हैं इससे जुड़ी पौराणिक मान्यताएं। शारदीय नवरात्र के नौ दिन मां भगवती के व्रत करने के बाद दसवें दिन यानी कि दशहरे पर भगवान राम की पूजा की जाती है और दशहरे का पर्व धूमधाम से मनाया जाता है। हिंदू धर्म में विजयादशमी को बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक के तौर पर मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन भगवान राम ने रावण का वध किया था। तभी से लोग हर साल लोग अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की दशमी को दशहरे के रूप में मनाते हैं। इस दिन रावण के पुतले का दहन करके दशहरे का त्योहार मनाया जाता है। चौदह वर्ष के वनवास के दौरान लंकापति रावण ने जब माता सीता का अपहरण किया तो भगवान राम ने हनुमान जी को माता सीता की खोज करने के लिए भेजा। हनुमान जी को माता सीता का पता लगाने में सफलता प्राप्त हुई और उन्होंने रावण को लाख समझाया कि माता सीता को सम्मान सहित प्रभु श्री राम के पास भेज दें। रावण ने हनुमान जी की एक न मानी और अपनी मौत को निमंत्रण दे डाला। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम ने जिस दिन रावण का वध किया, उस दिन शारदीय नवरात्र की दशमी तिथि थी। राम ने नौ दिन तक मां दुर्गा की उपासना की और फिर दसवें दिन रावण पर विजय प्राप्त की, इसलिए इस त्योहार को विजयादशमी के रूप में मनाया जाता है। रावण के बुरे कर्मों पर श्री राम जी की अच्छाइयों की जीत हुई, इसलिए इसे बुराई पर अच्छाई की जीत के त्योहार के रूप में भी मनाते हैं। इस दिन रावण के साथ उसके पुत्र मेघनाद और उसके भाई कुंभकर्ण के पुतले भी फूंके जाते हैं। पौराणिक मान्यताओं में विजयादशमी को मनाने के पीछे एक और मान्यता यह बताई गई है कि इस दिन मां दुर्गा ने चंडी रूप धारण करके महिषासुर नामक असुर का भी वध किया था। महिषासुर और उसकी सेना द्वारा देवताओं को परेशान किए जाने की वजह से मां दुर्गा ने लगातार नौ दिनों तक महिषासुर और उसकी सेना से युद्ध किया था और दसवें दिन उन्हें महिषासुर का अंत करने में सफलता प्राप्त हुई। इसलिए भी शारदीय नवरात्र के बाद दशहरा मनाने की परंपरा है। इसी दिन मां दुर्गा की मूर्ति का भी विसर्जन किया जाता है।
शस्त्र पूजन। दशहरे पूजन के दिन शस्त्र पूजन या उपकरण पूजन की परंपरा भी है। इस दिन ईशान कोण में स्थान को साफ करके एक सफेद चद्दर बिछाएं और उस पर अपने शस्त्र या उपकरण रखें। अब माता दुर्गा का चित्र भी साथ में रखें। अब पहले माता दुर्गा को रोली मोली चावल अर्पित करें। इसके बाद सभी शस्त्रों और उपकरणों को भी रोली चावल से तिलक लगाएं और उनके मोली बांधे। मोली बांधने के बाद भोग लगाएं और दक्षिणा अर्पित करें। इसके बाद गणेश जी और दुर्गा माता की आरती गाएं। आरती गाने के पश्चात हाथ में चावल और फूल लेकर दुर्गा माता की फोटो एवं शस्त्र व उपकरणों पर पुष्पांजलि करें। दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और ऐसे ही नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।